Hello my dear students, very very good evening all of my dear students. फटाफट हमारे साथ जुड़ जाइए, कनेक्ट हो जाइए, क्योंकि अब बच्चों हमारा महासंग्राम तीन फरवरी से होने वाला है बच्चा, है ना। तो उसके लिए बिगुल बज गया है बच्चा, है ना। तो तीन फरवरी को आप गर्दा उड़ाने का एकदम जल्दी से धमाल मचा दीजिए और क्लास को शेयर कर देंगे मेरे बच्चों, चूंकि ये जो आज का क्लास है बच्चों एकदम वेरी वेरी लॉन्ग क्वेश्चन जो एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है बच्चों, यही सब क्वेश्चन ना आपके बोर्ड एग्जाम में पूछेगा बच्चा मेरे प्यारे बच्चों। तो जल्दी से फटाफट हमारे साथ कनेक्ट हो जाइए, जुड़ जाइए। ओके, तो आज के क्लास की शुरुआत करेंगे। ओके बच्चा, क्लास को जरूर शेयर करना है मेरे प्यारे बच्चों, क्लास को शेयर कर दीजिए ना जरा, क्योंकि बच्चों जब जागा तभी सवेरा, है ना। अपने काम को कीजिए, अपने कर्तव्य को कीजिए, अपने एम रखिए जीवन में, ठीक है, कि जीवन में आपको क्या करना है। अभी फिलहाल आपका टारगेट जो है मोर देन 95% को स्कोरिंग करना, ठीक है, तो ही आपका और भविष्य उज्जवल होगा, ठीक है। तो चलिए जल्दी से एक बार क्लास को शेयर कर देंगे मेरे प्यारे बच्चों फटाफट। तो क्लास को शुरू करें ना, करें ना, करें ना। चलिए बच्चों, है ना, ये देखिए बच्चों टॉप फाइव दीर्घोत्तरीय प्रश्न हम आपके लिए लेकर आए हैं, ठीक है। क्या तो टॉप फाइव दीर्घोत्तरीय प्रश्न मेरे प्यारे बच्चों, कितना? टॉप फाइव, है ना, ये दीर्घोत्तरीय प्रश्न लेकर आए हैं बच्चों, ठीक है, जो एकदम एग्जाम में धमाल मचा देगा, बवाल मचा देगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और पहला प्रश्न very very important question my dear students, जरा क्लास को एक बार शेयर करेंगे बाबू, ठीक है। क्या है कार्बोहाइड्रेट, क्या है, उसका वर्गीकरण कैसे किया जाता है मेरे प्यारे बच्चों। वेरी वेरी है ना important question for an examination. एक बार स्क्रीनशॉट ले लो बच्चा, ठीक है, एक बार स्क्रीनशॉट ले लेंगे तो हम आगे की कार्रवाई करेंगे मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है। चलिए स्क्रीनशॉट ले लिया, चलिए अब जरा इसको समझने के लिए रेडी हो जाएं। कहता है कि कार्बोहाइड्रेट, तो कार्बोहाइड्रेट जो है हमारा कार्बन, हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन से निर्मित वे रासायनिक यौगिक हैं जो ध्रुवण, घूर्णक, है ना, पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड अथवा कीटोन के होते हैं और वो हमारे क्या कहलाते हैं, कार्बोहाइड्रेट कहलाते हैं, ठीक है, ओके। तो चलिए अब हम इसको वर्गीकरण को समझते हैं। कहता है बच्चों कार्बोहाइड्रेट को उनके जल अपघटन तथा उनके फलस्वरूप बने उत्पाद की संख्या के आधार पर हमको इसको तीन कैटेगरी में बांटा है। कितने कैटेगरी में? तीन कैटेगरी में। कौन कौन सा? मोनोसैकेराइड, दूसरा ओलिगोसैकेराइड्स, तीसरा पॉलीसैकेराइड मेरे बच्चों, ठीक है।
खुश है ना आज के क्लास से? तो क्लास को शेयर कर दीजिए, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर बारी बारी से सबको देखेंगे बच्चों कि कार्बोहाइड्रेट क्या है, है ना। उसमें हमने जल के अपघटन के, आ, के अनुसार, उसके फलस्वरूप बने उत्पाद के अनुसार तीन वर्गों में बांटा, माइनस मोनोसेकेराइड, ओलिगोसेकेराइड और पॉलीसेकेराइड। ओके, क्लियर ना? अब आगे बढ़ते हैं बच्चा, ठीक है। पहला है बच्चा हमारा मोनोसेकेराइड। क्या है? पहला है हमारा मोनोसेकेराइड, है ना। कहता है वैसी पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड या कीटोन जिनमें और अधिक सरल यौगिकों में जल अपघटित नहीं किया जा सकता, मोनोसेकेराइड कहलाता है। इसका सामान्य सूत्र C H two O whole N होता है और प्रकृति में लगभग 20 मोनोसेकेराइड ज्ञात है, जिसके उदाहरण है हमारे ग्लूकोज, फ्रक्टोज, राइबोज। ठीक है, जिसके उदाहरण है बच्चों हमारा क्या, ग्लूकोज, फ्रक्टोज और राइबोज है मेरे प्यारे बच्चों। क्लियर? तो हमने मोनोसेकेराइड को क्लियर कर लिया। स्क्रीनशॉट ले लेंगे बउआ, स्क्रीनशॉट ले लेंगे कि हमारा मोनोसेकेराइड है ना, इसमें हमारा क्या ग्लूकोज है, जिसको आप अच्छी तरह से जानते होंगे, है ना, क्या कि सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स मेरे प्यारे बच्चों। ठीक है, चलिए आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं बउआ। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और हम दूसरे पे आते हैं मोनो ओलिगोसेकेराइड, है ना। दूसरा क्या है, ओलिगोसेकेराइड। कहता है वैसे कार्बोहाइड्रेट जो जल में अपघटित होकर दो से नौ मोनोसेकेराइड अणु प्रदान करते हैं, ओलिगोसेकेराइड कहलाते हैं, जैसे सुक्रोज, है ना, माल्टेज, लैक्टोज, रेफिनोज और है ना एस्टार्किरोज, है ना। और क्या बच्चा, तो हम एस्टाकिरोज इसको बोलते हैं, एस्टाकिरोज, है ना, इसका नाम है एस्टाकिरोज, एस्टाकिरोज, एस्टाकिरोज। थोड़ा सा बाय मिस्टेक हो गया मेरे प्यारे बच्चों, है ना, एस्टाकिरोज, है ना। ये हमारा चार एग्जाम्पल जो है ना हमारे ओलिगोसेकेराइड के हैं। ठीक है, जैसे सर्वप्रथम यदि बच्चा हम सुक्रोज लेते हैं, क्या लेते हैं बच्चों, सुक्रोज लेते हैं और इसका हम जलीय अपघटन करवाते हैं, यानी कि जल अपघटन की क्रिया इसमें होती है। ठीक है, इसके जल अपघटन की क्रिया होती है तो इसमें ग्लूकोज और फ्रक्टोज बनता है बच्चा। क्या बनता है, ग्लूकोज और प्लस क्या बनता है, ये फ्रक्टोज बनता है। ठीक है, यानी यहाँ पे हमारे क्या है, जलीय अपघटन से, सुक्रोज के जलीय अपघटन से दो प्रकार का हमारा आ, प्रदान होता है, एक अणु ग्लूकोज का होता है, दूसरा हमारा क्या होता है, फ्रक्टोज का होता है मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है, ओके। यदि हम रेफिनोज की बात करें, ठीक है, है आपको मालूम है, है ना, सुक्रोज क्या होता है, सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह होता है, ठीक है। और दूसरा यदि हम बात करें रेफिनोज की, दूसरा यदि हम बात करें रेफिनोज की, है ना, किसकी बात करें, रेफिनोज की बात करें बच्चा, है ना। दूसरा हम बात करें किसका, रेफिनोज की बात करें मेरे प्यारे बच्चों, तो रेफिनोज जो होता है सी अठारह एच बत्तीस सोलह, है ना, ये होता है सी अठारह एच बत्तीस और ये सोलह होता है, ठीक है, है ना। वो क्या होता है, सी अठारह एच बत्तीस ओ सोलह होता है, रेफिनोज का फॉर्मूला होता है मेरे प्यारे बच्चों। और जब इसका जलीय अपघटन करते हैं ना, इसका जलीय अपघटन जब किया जाता है मेरे प्यारे बच्चों, तो क्या क्या मिलता है, सुक्रोज मिलता है, है ना, तीन अणु मिलते हैं यहाँ पर, क्या मिलते हैं, तीन अणु मिलते हैं हमारे प्यारे बच्चों। हमारा क्या मिलता है, सुक्रोज नहीं, सॉरी, ग्लूकोज, फ्रक्टोज और लैक्टोज मिलता है, है ना, वही थोड़े से ग्रुप में। इसमें क्या मिलता है हमारा, ग्लूकोज, ठीक है, फ्रक्टोज, ठीक है, ग्लूकोज, फ्रक्टोज और लैक्टोज मिलता है बच्चा, गैल्को सॉरी गैल्कोटोज मिलता है ना, ये मिलता है गैलेक्टोज मिलता है, गैलेक्टोज मिलता है, इसमें तीन अणु मिलते हैं, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया, ओलिगोसेकेराइड हो गया बच्चा। इसमें हमने क्या सुक्रोज दो अणु दिया, एक ग्लूकोज और फ्रुक्टोज, दूसरा रेफिनोज क्या दिया, जलीय अपघटन से ग्लूकोज मिला, फ्रक्टोज मिला और गैलेक्टोज मिला, ठीक है, ओके। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़े बचुआ, चलिए आगे बढ़ते हैं और तीसरे नंबर पर आते हैं पॉलीसेकेराइड, है ना, क्या भाई, तो पॉलीसेकेराइड मेरे प्यारे बच्चों, तो कहता है वैसा कार्बोहाइड्रेट जो जलीय अपघटित होकर अत्यधिक संख्या में मोनोसेकेराइड देते हैं, यानी कि 10 से अधिक अणु देते हैं, तो ये पॉलीसेकेराइड कहलाते हैं। और पॉलीसेकेराइड का ये हमारा सूत्र होता है C six H ten O five whole N होता है, जहां एन बराबर 100 से 3000 के बीच में हो सकती है। और इसके सामान्य उदाहरण है स्टार्च, सेलुलोज, है ना, इंसुलिन, ग्लाइकोजन, है ना। तो पॉलीसेकेराइड क्या होता है, स्वाद में मीठा नहीं होता है, है ना, इन्हें अशर्करा कहते हैं, इन्हें क्या कहते हैं, अशर्करा कहते हैं बच्चों, ठीक है। तो ये हमारा पहला क्वेश्चन कंप्लीट हो गया मेरे प्यारे बच्चों। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लेंगे, समझ में आया ना, समझ में आया ना, फटाफट स्क्रीनशॉट ले लेंगे कि हमारा ग्लूकोज क्या है मेरे प्यारे बच्चों, उसको हम वर्गीकरण कैसे करेंगे, क्लियर। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है, ओके। <clears throat> चलिए अब हम दूसरे पे आते हैं। दूसरा क्वेश्चन जो आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी इसेंशियल है, वीडियो को यानी क्लास को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है।
दूसरा हमारा बच्चा प्रथम कोटि के अभिक्रिया के लिए विशिष्ट वेग स्थिरांक का समान व्यंजक प्राप्त करें मेरे प्यारे बच्चों। बड़ा ही ये इंटरेस्टिंग है, हमारे बोर्ड एग्जाम के लिए भी क्वेश्चन बार बार पूछे गए हैं इस तरह के क्वेश्चन, ठीक है। चलिए, are you ready for class? Okay बच्चा, ठीक है। तो चलिए हम प्रथम कोटि की विशिष्ट वेग स्थिरांक के लिए हम व्यंजक प्राप्त करना चाहेंगे, है ना। देखिए कैसे करेंगे हम बच्चा, है ना। यहाँ पे हम जानते हैं कि माइनस डी आर और बाई यहाँ पे डी टी जो होता है, यहाँ D R by D T जो होता है ये K into R to the power N होता है। ये वेग समीकरण कहलाता है। क्या कहलाता है? ये हमारा वेग समीकरण कहलाता है बच्चा। ये हमारा क्या है? वेग समीकरण होता है। क्लियर? क्या होता है बचवा? वेग समीकरण होता है, ठीक है। और हमको चाहिए प्रथम कोटि का, तो यहां पर n बराबर क्या रखेंगे? वन रखेंगे, तो ये हो जाएगा माइनस यहाँ d r by d t और इजकल टू के हो जाएगा और ये हो जाएगा आर मेरे प्यारे बच्चों, और यहाँ पे हो जाएगा हमारा, ठीक है, क्लियर, और ये हो जाएगा डी आर और अपॉन हो जाएगा आर, है ना, और बराबर ये हो जाएगा माइनस के डी टी हो जाएगा बच्चों। क्या हो जाएगा? के डी टी हो जाएगा, ठीक है। इसको वेग समीकरण भी कह सकते हैं या फिर इसको अवकलन समीकरण भी इसको कहा जाता है, इसको अवकलित समीकरण भी कहा जाता है मेरे प्यारे बच्चों। क्या कहा जाता है? अवकलित समीकरण भी कहा जाता है। क्लियर? यहां तक तो सभी जानते होंगे, ठीक है। अब देखिए यहां पे, अब इसमें एक बात क्या आती है, है ना, यदि दोनों तरफ हम समाकलन का चिन्ह लगाते हैं, क्या लगाते हैं? समाकलन का चिन्ह लगाते हैं बच्चा, ठीक है। तो इनिशियल की बात करेंगे यहाँ पे, यदि हम t बराबर जीरो रखते हैं तो इनिशियल यहाँ पर हमारा रिएक्टेंट का कंसंट्रेशन जो होगा आर जीरो होगा, और यदि हम t बराबर t रखते हैं बाबू तो यहाँ कंसंट्रेशन जो होगा हमारा आर टी होगा, यानी अभिकारक का कंसंट्रेशन, ठीक है। अब यहाँ पे बात करें बच्चा, सीधी सी बात कि इसका हो जाएगा लॉग, है ना, एल एन हो जाएगा, रुक जाइए, यहाँ पे क्या हो जाएगा? एल एन हो जाएगा, ठीक है। ये हमारा हो जाएगा एल एन, है ना, ये हो जाएगा एल एन आर, और यहाँ पे हो जाएगा बच्चा यहाँ हमारा यहाँ पे ये हो जाएगा आर जीरो से यहाँ पे आर टी, और ये माइनस जो हो जाएगा के, और ये टी हो जाएगा फ्रॉम जीरो से टी हो जाएगा। अब बात आगे करें तो यहाँ पर हो जाएगा एल एन आर टी और माइनस ये हो जाएगा बच्चा एल एन आर जीरो और बराबर माइनस के इंटू टी बाबू। अब आगे करेंगे तो ये हो जाएगा एल एन।
ठीक है, यहाँ पे ये हो जाएगा हमारा, एक सेकेंड रुक जाइएगा, थोड़ा सा, थोड़ा सा रुक जाने का बच्चा, माइनस को इधर कंसीडर कर लो ना, तो ये हो जाएगा हमारा क्या हो जाएगा, ये प्लस में हो जाएगा एल एन आर जीरो और माइनस एल एन ये हो जाएगा आर टी और बराबर यहाँ पर के इंटू टी, और यहाँ पर हो जाएगा बच्चा एल एन आर जीरो और बटा आर टी बराबर ये हो जाएगा के इंटू टी। ठीक है, यहाँ तक क्लियर। अब देखिए यहाँ पे करना क्या है ना कि यहाँ पर इस एल एन को है ना, यहाँ एल एन का मतलब लॉग बेस ई होता है बच्चा, ये होता है आर जीरो बटा आर टी और बेस ई होता है मेरे प्यारे बच्चों, है ना, और हमको बेस टेन में एक्सचेंज करना होगा। ठीक है, किस में एक्सचेंज करना होगा, बेस टेन में एक्सचेंज करना होगा। ठीक है, तो यहां पर देखिए क्या करना होगा, ये हमारा 2.303 से इसको मल्टीप्लाई करना होगा, तब ये लॉग जो होगा आर जीरो बटा आर टी आएगा और यहाँ पे बेस टेन होगा और बराबर ये के इंटू टी, और यहाँ टी बराबर जो हो जाएगा बच्चा 2.303 और ये हो जाएगा बच्चा लॉग आर जीरो बटा यहाँ पे आर टी और अपॉन यहाँ पे के हो जाएगा। यही हमारा क्या हो जाएगा, या फिर यहाँ पर यहाँ पर के का मान निकालिएगा ना, तो ये 2.303 और लॉग यहाँ पे आर जीरो बटा आर टी अपॉन क्या हो जाएगा, टी हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों। ठीक है, तो फटाफट इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे बापू, है ना, फटाफट स्क्रीनशॉट ले लेंगे। क्लियर बाटे ने, क्लियर बाटे ने, समझ में आ गया बड़ा ना, समझ में आ गया बड़ा ना हो। चलिए बच्चों जल्दी से नोट कर लेंगे, तो इसमें और भी बातों को जरा हम समझने का प्रयास करेंगे। ठीक है, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लेंगे बाबू, फटाफट स्क्रीनशॉट ले लेंगे। ठीक है, ओके, चलिए क्लियर है ना। अब देखिए कह दे इसका अर्ध आयु के लिए हम निकालेंगे, तो हमारा वेग स्थिरांक का व्यंजक हो गया। अब यदि बाय the वे कह दिया बच्चा कि हमारा यहाँ पे जो है ना, यहाँ पे k बराबर हमारा आ गया 2.303 और ये लॉग हो जाएगा आर जीरो बटा आर टी अपॉन हो जाएगा हमारा t, या फिर t बराबर जो हो जाएगा 2.303 और यहाँ लॉग आर जीरो बटा आर टी अपॉन हो जाएगा हमारा k। यदि हम टी हाफ की बात करें, अर्ध आयु की बात करें, है ना, तो यदि हम t बराबर यहाँ पे टी हाफ लेंगे तो यहाँ पे आर टी बराबर जो हो जाएगा ना, ये आर जीरो बाई टू हो जाएगा। ठीक है, इस केस में क्या हो जाएगा, याद रखेंगे आप कि आर टी बराबर आर जीरो बाई टू हो जाएगा, तब हमारा क्या हो जाएगा टी बराबर टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री और ये हो जाएगा बउआ लॉग, ये हो जाएगा आर जीरो और यहाँ पे आर जीरो अपॉन टी, ये मोटा लकीर है दो पर चल जाएगा, ये हो जाएगा टी के जगह पर टी हाफ, ये हो जाएगा टी हाफ, है ना, ओके, और ये हो जाएगा 2.303 और यहाँ लॉग जो हो जाएगा 2 और ये हो जाएगा आर जीरो बटा आर जीरो जो है ये आपस में कट जाएंगे, ठीक है, ये आपस में कट जाएंगे, ये हो जाएगा T half is equal to, upon छूट रहा है, अपॉन के, है ना, अपॉन यहाँ पे के दे दे जाइए 2.303 और ये हो जाएगा लॉग 2 बेस 10 अपॉन हो जाएगा के। क्लियर ना। अब देखिए आगे हम क्या कर सकते हैं बचवा, है ना, यहाँ पे क्या करेंगे, टी टी हाफ बराबर जो होगा 2.303 और लॉग 2 का जो वैल्यू होगा ये 3010 अपन हमारा क्या आ जाएगा के, that means T half equal to जो हो जाएगा point six nine three, point six nine three upon के। तो यहाँ पे अर्ध आयु जो है ना, है ना, यहाँ पे हमारा अर्ध आयु जो है, है ना, यहाँ पे अर्ध आयु जो है हमारा किस पर निर्भर नहीं करता है, तो अभिकारक के सांद्रण पर, है ना, अभिकारक के सांद्रण पर निर्भर नहीं करता है बच्चा, याद रखेंगे, अभिकारक के सांद्रण पर निर्भर नहीं करता है मेरे प्यारे बच्चों, निर्भर नहीं करता है। क्लियर। ये हमारा दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया आपके बोर्ड एग्जाम के लिए, क्लियर है ना। तो फटाफट इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे, फिर हम आगे बढ़ेंगे मेरे प्यारे बच्चों के। कहता है जब तक सांस है बच्चों, जब तक आस है मेरे प्यारे बच्चों, एक बार कहे ना एकदम लगनशील बने रहिए और अपने आप को एनर्जेटिक महसूस कीजिए और है ना अभी से मेहनत कीजिएगा ना, यही आपका अभी आने वाला समय जो है, जो भी बचा है एक से डेढ़ महीना, यही आपको रिजल्ट देगा बच्चा, 95 क्रॉस करवा के देगा, ठीक है। तो चलिए स्क्रीनशॉट ले लिए आप लोगों ने, है ना। चलिए आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़े बच्चा, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है लिगेंड क्या है मेरे प्यारे बच्चों। This is the most highlighted question for an examination कि हमारा लिगेंड क्या है, है ना। तो कहता है उदाहरण के साथ वर्गीकरण को समझाएं। तो कहता है संकुल आयन में केंद्रीय धातु <clears throat> परमाणु या आयन के साथ संयोजित उदासीन अणु ऋणायन या धनायन को हम क्या कहते हैं, लिगेंड कहते हैं बच्चा। क्या कहते हैं, लिगेंड कहते हैं मेरे बच्चों। This is the most highlighted question for an examination मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है, ओके। कोई भी आप ले लो, जैसे मान लिया जाए आ एक एग्जांपल है, यहाँ पे लेते हैं कोबाल्ट और यहाँ पे एन एस थ्री, है ना, एन एस थ्री ले लिए बच्चा, हॉल फोर ले लिए और यहाँ पे सी एल टू ले लिया हमने, ठीक है, और यहाँ पे सी एल ले लिया। तो यहाँ पर क्या है ना, ये एन एस थ्री जो है ना, ये हमारा लिगेंड है बच्चा। क्या है, ये हमारा लिगेंड्स है, या फिर सी एल है ना, ये हमारा पर क्या है यहाँ पे, ये भी हमारा लिगेंड है बच्चा, ये भी हमारा क्या है यहाँ पे लिगेंड्स है मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है। तो अब जब देखिए यहाँ पर ध्यान देने योग्य बातें क्या है कि इसका वर्गीकरण हम कैसे करेंगे, ठीक है। तो चलिए इसके वर्गीकरण को समझते हैं। तो कहता है बच्चा आवेश के आधार पर, है ना, इसका वर्गीकरण दो तरह से करते हैं। पहला हम क्या है कि आवेश के आधार पर इसका वर्गीकरण कैसे करेंगे, दूसरा इलेक्ट्रॉन युग्म के त्याग के आधार पर। तो यदि बच्चों हम आवेश के आधार पर बात करें तो हमारा क्या होता है, उदासीन लिगेंड होता है, जिसमें हमारा H2O आता है, NO आता है, CO आता है, सिक्स सिक्स एच फाइव एन आता है। धनात्मक लिगेंड की बात करें तो नाइट्रोसोनियम आयन हो गया, एन एच थ्री प्लस हो गया। ऋणात्मक लिगेंड की बात करें तो chlorine minus, N O two minus, C N minus, O H minus होता है बच्चा। ये हमारे आवेश के कारण जो है ना, आवेश के आधार पर लिगेंड को तीन कैटेगरी में बांटते हैं। क्लियर? इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर इस पर आएंगे हम, है ना, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम आएंगे बच्चों। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये सभी बोर्ड एग्जाम के लिए। क्लियर बाटे ना, क्लियर बाटे ना बउआ, एकदम गर्दा गर्दा मचाए हो एग्जाम में बउआ, ठीक है, एकदम गर्दा गर्दा मचाए। ओके, चलिए अब जरा बच्चों हम समझते हैं कि इलेक्ट्रॉन युग्म के आधार पर हमारा जो है ना ये कौन किस कितने प्रकार से होते हैं, ठीक है। तो देखिए सबसे पहला क्या होता है, है ना, ये हमारा होता है मोनोडेंटेड लिगेंड, दूसरा होता है बाइडेंटेड लिगेंड, तीसरा होता है ट्राइडेंटेड लिगेंड, चौथा होता है टेट्राडेंटेड लिगेंड, है ना। तो अब बारी बारी से समझने का प्रयास करते हैं, ठीक है, कि मोनोडेंटेड लिगेंड क्या है, है ना, जैसे हो गया हमारा O H minus, N O two minus, ये हमारा मोनो डेंटेड आता है, जैसे बाइडेंटेड, है ना। तो ये हमारा इन जो लिखा हुआ है ना यहाँ पे इन, है ना, है ना, यहाँ पर ई एन इन लिखा हुआ है, है ना, तो ये हमारा बाइडेंटेड लिगेंड में आता है, या फिर ओ एक्स, इस तरह से हमारा कहीं भी लिगेंड मिल जाए तो ये हमारा क्या है ना बाइडेंटेड लिगेंड होता है। ट्राइडेंटेड लिगेंड देखिए ये होता है हमारा डाइन जिसको बोलते हैं ना, ये डाइन हमारा जो है ना ये ट्राइडेंटेड लिगेंड होता है, ठीक है। फटाफट स्क्रीनशॉट ले लेंगे, क्लियर, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लेंगे बाबू, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लेंगे, क्लियर, ओके। और चौथा हमारा यहाँ पे है बच्चा, है ना, ये पांच तरह का, ऐसे बहुत सारा होता है, लेकिन इसे यहाँ पर देखिए किस तरह से होता है। ये हमारा देखिए टेट्राडेंटेड लिगेंड भी होता है, पेंटाडेंटेड लिगेंड भी होता है। उतना याद है तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं है, है ना। आप सिर्फ नाम लिख दीजिए, टेट्राडेंटेड लिगेंड क्या है, पेंटाडेंटेड लिगेंड में कौन कौन से आते हैं, ओके। चलिए, है ना, ये सब क्वेश्चंस बोर्ड एग्जाम में आ सकते हैं मेरे प्यारे बच्चों। फटाफट स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। फटाफट स्क्रीनशॉट ले लेंगे, एकदम एग्जाम में एकदम गर्दा मचा देना है जी, एकदम ओके। चलिए आगे बढ़े बच्चा।
आगे बढ़ते मेरे बच्चों। हाँ, ये very very important question for an examination बचवा, ठीक है। क्या कहता है, कृत्रिम मधुरक क्या है, उदाहरण के साथ समझाइए, ठीक है, बड़ा इंपॉर्टेंट चीज है बच्चा। तो कहता है कि प्राकृतिक मधुरक सुक्रोज ग्रहण की गई कैलोरी बढ़ाते हैं, है ना। प्राकृतिक मधुरक जो होता है सुक्रोज के द्वारा ग्रहण की गई, है ना, कैलोरी बढ़ाते हैं तथा दंत क्षय की प्रेरित करते हैं, ठीक है। अतः इन समस्याओं को निदान के लिए कृत्रिम, है ना, कृत्रिम हमारा क्या है, मधुरक, अदरक नहीं मधुरक, है ना, कृत्रिम क्या बच्चा, मधुरक का क्या किया जाता है, प्रयोग किया जाता है। जैसे हमारा क्या हो गया, सैकरीन, है ना, एलिटेम, अस्पार्टेम, सुक्रोलोज, ये सभी क्या है ना हमारे क्या है, कृत्रिम मधुरक है बाबुआ। क्या है बच्चा, ये हमारा कृत्रिम मधुरक के कैटेगरी में आता है मेरे प्यारे बच्चों। ये सभी जो है ना हमारे कृत्रिम मधुरक के कैटेगरी में आते हैं, ठीक है। चलिए फटाफट इसको नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फटाफट स्क्रीनशॉट ले लेंगे बाबू, फटाफट स्क्रीनशॉट ले लेंगे बाबू, तो हम आएंगे आगे, ठीक है। Very very good question for examination बच्चा, आपके बोर्ड एग्जाम के लिए, बोर्ड एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बाबू, ठीक है। चलिए आप लोग जल्दी से नोट कीजिए <clears throat> तो हम फिर आगे बढ़ेंगे, ठीक है। अब देखिए, है ना, ये तो हमारा हो गया। अब थोड़ा कुछ इसके बारे में जानकारी ले ले, है ना। क्या बाबू, सैकरीन, एलिटेम, अस्पार्टेम, कुछ एग्जाम्पल के जरिए समझने का प्रयास करते हैं ना। तो ये हमारा जो है बच्चा, ये हमारा सैकरीन है बाबू, ये जो दिया हुआ है ये हमारा सैकरीन है। ये हमारा क्या है ना, ये स्ट्रक्चर जो दिया हुआ है ये सैकरीन का दिया हुआ है। किसका दिया हुआ है, सैकरीन का दिया हुआ है, ठीक है। तो सैकरीन का हमारा नाम क्या है बच्चों, इस जानने का प्रयास करेंगे। इसका नाम है सल्फोबेंजामाइड, है ना। यदि इसका नाम की बात करेंगे, इसका नामकरण के बाद, नामकरण की बात हम करना चाहेंगे, इसका नाम है सल्फोबेंजाइड, है ना। इसका नाम है सल्फोबेंजाइड, सल्फोबेंजाइड इसको बोलते हैं बच्चा। किसको, सैकरीन को क्या बोलते हैं, सल्फोबेंजाइड बोलते हैं, ठीक है। कहता है यह सर्वाधिक उपयोग में आने वाला मधुरक है। यह टेबल शर्करा से 300 से 500 गुना अधिक मीठा होता है। यह जल में अविलेय होता है। इसका प्रयोग डायबिटीज से ग्रस्त रोगियों के लिए किया जाता है जिन्हें कम कैलोरी की आवश्यकता होती है। यह पोटेशियम या सोडियम के लवण के रूप में बाजार में ठोस के रूप में पाया जाता है, जो जल में पूर्ण विलेय होता है। जो क्या होता है, जल में पूर्ण विलेय होता है, ठीक है। तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये हमारा सक्रीन सैकरीन हमारा जो है ना एक कृत्रिम मधुरक है और इसको हम सल्फोबेंजाइड बोलते हैं। और ये हमारा क्या है ना टेबल शर्करा से 300 से 5 गुना अधिक होता है और ये जल में अविलय होता है। इसका प्रयोग डायबिटीज से ग्रस्त रोगियों के लिए किया जाता है जिन्हें कम कैलोरी की आवश्यकता होती है। और यह पोटेशियम या सोडियम लवणों के रूप में बाजार में ठोस रूप में पाया जाता है, जो कि क्या होते हैं, जल में पूर्ण विलय होते हैं। क्लियर मेरे बच्चों? अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। दूसरा हमारा प्यारे बच्चों है एलिटेम, है ना। तो कहता है एलिटेम क्या है, तो कहता है यह सुक्रोज से, सुक्रोज का मतलब समझते हैं ना, सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह, है ना, सुक्रोज से दो हजार गुना मीठा होता है। इसे भोजन मिलाने पर मिठास नियंत्रित करना कठिन होता है। इसकी संरचना क्या होती है, निम्नवत। ये संरचना याद करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ ये जानिए आप कि एलिटेम जो होता है ना, ये सुक्रोज से दो हजार गुना मीठा होता है और इसे भोजन मिलाने पर मिठास नियंत्रित करना कठिन होता है, ठीक है, ओके। दूसरा हो गया, पहला हमने सैकरीन बताया, दूसरा हमारा एलिटेम बताया, ठीक है। तीसरे को देखते हैं, तीसरा हमारा है एस्पार्टेम। तीसरा हमारा क्या बच्चा, एस्पार्टेम है। कहता है यह डाईपेप्टाइड का मेथाइल एस्टर होता है तथा फेनाइल एमीन एवं एस्पार्टिक अम्ल से प्राप्त होता है, ठीक है। कहता है यह सर्वाधिक प्रयुक्त कृत्रिम मधुरक है, है ना। यह सुक्रोज से लगभग 180 गुना मीठा होता है। चूंकि यह पकाने के लिए ताप पर विघटित हो जाता है, इसलिए इसका प्रयोग ठंडे भोजन तथा मृदु पेय में किया जाता है बच्चों। क्लियर? तो ये बच्चा याद रखेंगे, कृत्रिम मधुरक का हमने तीन कैटेगरी बताया, सैकरीन बताया, एल्टीमेटम बताया और तीसरा हमने एस्पार्टेम के बारे में बताया, ठीक है। तो ये सभी क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में आ सकते हैं बच्चों, ये सभी क्वेश्चन ना आपके बोर्ड एग्जाम में आ सकते हैं, ओके। तो क्लास को जरूर शेयर करेंगे मेरे प्यारे बच्चों, हम इसी तरह से आपके लिए बेहतरीन बेहतरीन प्रश्न को लेकर आते रहेंगे, है ना। उसके लिए क्या होगा, आपको क्लास को शेयर करना होगा, ठीक है, ओके बच्चा। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में बच्चों, बाय बच्चों।